The Chronicles of the Narnia book four Prince Caspian part three chapter seven Old Narnia in danger. Last chapter में हमने देखा था कि कैस्पियन मिराज से अपनी जान बचा के भागता है और पुराने नार्नियन से मिलता है। एक रात सारे पुराने नार्नियंस फिर से इकट्ठे होते हैं और कैस्पियन एक भाषण देने ही वाला होता है कि तभी एक जानवर कहता है कि सब चुप हो जाओ, यहाँ आसपास कोई इंसान है। यह सुन के सारे जानवर एकदम चुप हो जाते हैं और बैजर्स उस इंसान को पकड़ने जाते हैं। कैस्पियन कहता है कि अगर वो अकेला हो तो उस पर हमला ना किया जाए और उसे बंदी बना लिया जाए। बैजर्स उसे पकड़ के लाते हैं और कैस्पियन को उसकी आवाज कुछ जानी पहचानी लगती है। वो डॉक्टर कॉर्नेलियस थे। उन्हें देख के कैस्पियन की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। कैस्पियन उनसे पूछता है कि उन्होंने उसे ढूंढा कैसे, जिस पर वो बताते हैं कि उन्होंने अपने जादू का इस्तेमाल करके उसे ढूंढ निकाला। डॉक्टर कॉर्नेलियस को देख के निकाब्रिक बहुत ज्यादा गुस्सा होता है और कहता है कि वो उन्हें जान से मार देना चाहता है, जिस पर कैस्पियन कहता है कि डॉक्टर कॉर्नेलियस उसके शिक्षक के साथ वो व्यक्ति भी हैं जिन्होंने उसकी जान बचाई थी, इसलिए अगर किसी को उनसे दिक्कत है तो वो तुरंत उसकी सेना छोड़ के जा सकता है। इसके बाद डॉक्टर कॉर्नेलियस कैस्पियन को बताते हैं कि तुम लोगों को अभी के अभी यहाँ से निकलना होगा। तुम्हारा घोड़ा डेस्ट्रियर तुम्हारे बेहोश होने के बाद वापस मिराज के महल के अस्तबल में चला गया, जिसकी वजह से सबको तुम्हारे भागने के बारे में पता चल गया और तुम्हारे बौने दोस्तों ने अपने निशान भी नहीं छिपाए, जिनके सहारे मिराज को पता चल गया है कि पुराना नार्निया अभी भी इस जंगल में पनप रहा है और वो एक सेना लिए इस तरफ बढ़ता जा रहा है। डॉक्टर कॉर्नेलियस सबको बताते हैं कि उन्हें असलंस हाउ पर अपना डेरा जमाना चाहिए। सारे जानवर पूछते हैं कि ये असलंस हाउ क्या है, जिस पर डॉक्टर कॉर्नेलियस बताते हैं कि असलंस हाउ उस जंगल के बीच में एक पहाड़ पर है जहां टेलमरीन्स कदम भी नहीं रखते। वो जगह हम सबके डेरे के लिए एकदम बढ़िया जगह है। सारे जानवर और प्राणी असलंस हाउ में बनी गुफाओं में आ सकते हैं, सिवाय उस जायंट के। उस जगह दुश्मन से तो कोई खतरा नहीं होने वाला, पर अकाल से जरूर हो सकता है। ये सब सुनने के बाद कैस्पियन असलंस हाउ पे डेरा जमाने की बात पर सहमत हो जाता है और वो लोग असलंस हाउ की तरफ रुख कर लेते हैं। आधे घंटे में वो लोग वहां पहुंच भी जाते हैं और देखते हैं कि एक पहाड़ के ऊपर एक छोटा पहाड़ जिसके बीच एक रास्ता जा रहा था और आसपास पेड़ ही पेड़ थे। अंदर जाके वो लोग देखते हैं कि उस गुफा की दीवारों पर बार बार एक शेर का चित्र बना हुआ था और उन चित्रों को देखकर कैस्पियन को यह एहसास होता है कि वो चित्र नर्स के बताए पुराने नार्निया से भी पुराने नार्निया के हैं। इसके बाद कैस्पियन और उसके पुराने नार्नियंस असलंस हाउ और उसके इर्द गिर्द अपना डेरा डाल लेते हैं, पर किस्मत उनका साथ नहीं देती और मिराज और उसकी सेना को उनके ठिकाने का पता लग जाता है। वो सेना जंगल के छोर पर आ जाती है और मिराज के सैनिक अंदर जाने से तो डरते ही थे, पर वो लोग मिराज से उससे भी ज्यादा डरते थे। इसलिए कई दिनों तक कैस्पियन और मिराज की सेनाओं की छोटी छोटी टुकड़ियों में लड़ाइयां होती रही और कई बार तो रात को भी हुई। एक बारिश से भरे हुए दिन कैस्पियन ने अपना आज तक का सबसे बड़ा हमला तैयार कर रखा था। उसकी योजना ये थी कि कैस्पियन और उसकी टोली मिराज की सेना पर सीधे हाथ से वार करेगी और विम्बल वेदर जाइंट दूसरे छोर से हमला करेगा। अब कैस्पियन को यह किसी ने नहीं बताया क्योंकि किसी को यह पता ही नहीं था कि जायंट्स दरअसल थोड़े बुद्धू से होते हैं, इसलिए विम्बल वेदर ने गलत समय पर हमला करके पूरी योजना बिगाड़ दी और कैस्पियन और उसकी टोली को मुंह की खानी पड़ी। उस गीली रात को हार का सामना करने के बाद कैस्पियन और उसकी सेना अपनी सबसे बुरी रात काट रही थी और वो जायंट विम्बल वेदर इस सब के लिए अपने आप को दोष दे रहा था। विम्बल वेदर के मोटे मोटे आंसुओं से चूहों का झुंड भीग जाता है और वो चूहे उसे डांट देते हैं, जिसके बाद विम्बल वेदर एक कोने में जाके अपना दुखड़ा मनाने लगता है और उसमें भी वो एक लोमड़ी की पूंछ पर चढ़ जाता है जो उसे काट लेती है। उस समय उस जगह हर कोई निराशा और गुस्से से भरा पड़ा था। यहाँ हाओ के अंदर गुफा में उस टूटी स्टोन टेबल के बगल में doctor Cornelius, Trumpkin, Truffle Hunter, Caspian और निकाब्रिक बैठ के बात कर रहे होते हैं। वो सब इस बात पर चर्चा कर रहे होते हैं कि क्या कैस्पियन को उस भोंपू को बजा देना चाहिए, जिस पर सब कहते हैं कि हाँ, और कैस्पियन कहता है कि कहीं हम इस भोंपू को बजाने में कोई जल्दबाजी ना कर दें, जिस पर अंततः ये तय होता है कि कैस्पियन भोंपू बजाएगा पर सेना में से किसी को भी इसकी कोई खबर नहीं दी जाएगी। ट्रम्पकिन की सलाह मांगने पर वो ये कहता है कि उसे ये तो नहीं पता कि भोंपू बजाना चाहिए या नहीं, पर उसे ये पता है कि सेना की उम्मीदों को बढ़ाकर कोई फायदा नहीं होने वाला, इसलिए भोंपू बजाया जाए या ना बजाया जाए सेना में किसी को भी खबर नहीं मिलनी चाहिए। इसके बाद डॉक्टर कॉर्नेलियस बताते हैं कि उन्हें नहीं पता कि भोंपू राजा पीटर को बुलाएगा या खुद असलन को, और वो भोंपू जिसे भी बुलाएगा वो व्यक्ति सिर्फ किसी जादुई जगह पर ही आएगा, और असलन हाओ के अलावा दो ऐसी और जगहें हैं जहां वो मदद आ सकती है। एक तो वो लालटेन वाला जंगल जहां से वो चार भाई बहन नार्निया में आए थे, या नदी के छोर पर वो जगह जहां कैर पैरावेल का खंडर है। ये बात होने के बाद ये तय होता है कि कैस्पियन सूर्योदय होने पर उस भोंपू को बजाएगा और पैटरट्विग गिलहरी लैंटर्न वेस्ट जाएगा और ट्रम्पकिन लाल बौना कैर पैरावेल जाएगा उस आने वाली मदद का स्वागत करने। Chapter 8, how they left the island. अब ट्रम्पकिन जो कि ये सारी कहानी उन चार भाई बहनों को बता रहा था, कहता है कि वो दिन निकलने से पहले ही वहां से निकल गया था और जब भोंपू बजा तो यहाँ तक महसूस हुआ हर जगह बिजली कड़कने लगी, हवा जैसे मानो बावली हो गई, और नदी को पार करने के लिए जब मैंने एक छोटा रास्ता अपनाया जो कि मिराज के समुद्री तट के करीब अकेले क्षेत्र से होकर जाता है, तो मैं पकड़ा गया। ट्रम्पकिन बताता है कि वो तो अच्छा हुआ कि जिसने मुझे पकड़ा वो एक लल्लू था, इसलिए उसने मुझे यहाँ मारने को भेज दिया भूतों के बीच, और उसके बाद जो हुआ वो तो तुम सब जानते ही हो। इन मोहतरमा ने मेरी जान बचाई और अब मैं तुम सबको ये कहानी सुना रहा हूँ। ये सुन के वो चारों समझ जाते हैं कि वो सब यहाँ सूजन के उस भोबू की वजह से पहुंचे हैं। इसके बाद ट्रम्पकिन कहता है कि अब उसे prince Caspian को बता देना चाहिए कि मदद नहीं आई है। ये सुन के बच्चे एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं और कहते हैं कि क्या तुमने हमें नहीं पहचाना। ट्रम्पकिन कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम वही चारों राजा रानी हो। इस पर वो पूछते हैं कि हम ही तो वो मदद हैं, जिस पर ट्रम्पकिन कहता है कि हाँ वो तो ठीक है, पर बात ऐसी है कि इस जंग के समय चार बच्चे, बच्चों से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर हमें उम्मीद थी कि कोई योद्धा आएंगे।
थोड़ी देर एक दूसरे की शक्ल ताकने के बाद वो चारों बच्चे और ट्रम्पकिन तहखाने में से जंगी कवच पहन लेते हैं और एडमंड ट्रम्पकिन को तलवारबाजी की एक बाजी के लिए आमंत्रित करता है और उसे निरस्त्र कर देता है। इसके बाद सूजन ट्रम्पकिन को अपनी तीरंदाजी का प्रदर्शन दिखाती है और लूसी ट्रम्पकिन की चोट ठीक कर देती है। और ये सारे हुनर देख के ट्रम्पकिन उन चारों से उन्हें कम आंकने के लिए माफी मांग लेता है। इसके बाद पीटर कहता है कि उन्हें तुरंत prince Caspian से जुड़ जाना चाहिए, जिस पर ट्रम्पकिन बताता है कि यहाँ से असलंस हाउ दो दिन दूर है। ये सुन के सूजन कहती है कि असलंस हाउ पक्का स्टोन टेबल वाली जगह पर ही है। याद है हमारे समय में बैरूना नदी को पार करके डेढ़ दिन में स्टोन टेबल से हम महल पहुंच जाया करते थे और ज्यादा दम लगाने पर एक दिन में। इस पर ट्रम्पकिन कहता है कि अब हम उसे बैरूना का पुल कहते हैं और जिस रास्ते हमें जाना है वहां जंगल ही जंगल है और कई दुश्मन भी हैं जिनसे हमें बचना है। इस पर वो बच्चे कहते हैं कि उन्हें उस जंगल वाले रास्ते से जाने की कोई जरूरत नहीं है, वो लोग समुद्र के रास्ते से भी जा सकते हैं। और जैसा कि ट्रम्पकिन की बातों से उन्होंने समझा है, टेलमरीन समुद्री तट से दूर रहते हैं। ये सुनकर ट्रम्पकिन, जिसका नाम एडमंड ने डीएलएफ रख दिया था, वो बहुत खुश होता है और वो पांचों उस नाव में सवार होके बारी बारी से चप्पू चलाते हुए असलंस हाउ के लिए निकल जाते हैं। Chapter 9, what Lucy saw. बहुत थका देने और कतई असुविधाजनक सफर के बाद वो लोग आखिरकार ग्लास वाटर नाम की जगह पर पहुंच ही गए, जहां से असलंस हाउ अभी दूर था और रात भी होने वाली थी। इसलिए उन पांचों ने उसी सेबों को खा के, जिनकी शक्ल वो देखना भी नहीं चाहते थे, सो गए। अब क्योंकि सभी बौने जोर जोर से खर्राटे मारते हैं और लूसी जो कि चप्पू चलाने के लिए छोटी थी, उन सब में से सबसे कम थकी हुई थी। लूसी जानती थी कि नींद में खो जाने का सबसे आसान तरीका है सोने की कोशिश ही ना करना। लूसी आसमान में उन तारों को देखती है जिन्हें वो नार्निया में अपने समय में देखा करती थी। लूसी उन तारों को देखकर नींद की जगह और ज्यादा जागा हुआ महसूस करती है और फिर वो उठकर थोड़ी आगे चलती है, जहां उसे एक बुलबुल की आवाज आने लगती है। लूसी उस बुलबुल की ओर जाती है और उसका गाना सुनने की कोशिश करती है। उस जगह पर कई पेड़ होते हैं और लूसी अपने आप से कहती है कि उस जमाने में ये सभी पेड़ बोला करते थे और वो ये भी कहती है कि मैं अच्छे से जानती हूँ कि इन सभी पेड़ों की आवाज़ कैसी होगी। वो उन पेड़ों को जगाने की कोशिश करती है और कहती है कि ओ पेड़ों जागो, याद करो वो समय जब तुम बोला करते थे। वो बुलबुल अपना गाना रोक देती है और हवा बहने लगती है। उन पेड़ों की पत्तियों के हिलने की आवाज ऐसी लग रही थी कि मानो जैसे वो पेड़ बात कर रहे हों, पर तभी उन पत्तियों की आवाज रुक जाती है। बुलबुल अपना गाना वापस चालू कर देती है। लूसी को ऐसा महसूस देता है जैसे उसने उन पेड़ों से एक पल के लिए बात की हो, या शायद उसने एक पल पहले या एक पल बाद बात करने की कोशिश करी हो। इसके बाद वो जंगल और वो रात जो कि बड़ी जादुई सी लगने लग रही थी, वो वापस एक आम सी रात और एक आम सा जंगल लगने लगता है। लूसी वापस पीटर और सूजन के बीच में जाकर सो जाती है। अगली सुबह वो सब जल्दी उठ जाते हैं और असलंस हाउ की तरफ रुख कर लेते हैं। वो बात अलग है कि वो जगह अब वैसी बिल्कुल नहीं थी जैसी उन्हें याद थी, और कई गलत रास्तों से चकमा खाकर भी वो लोग सही रास्ते पर चलते रहते हैं। थोड़ी दूर चल के उन्हें महसूस होता है कि कोई उनका पीछा कर रहा है। सूजन अपनी कमान में एक तीर चढ़ाती है और उस चीज पर निशाना लगाने की कोशिश करती है, पर ट्रम्पकिन उससे पहले उसे ढेर कर देता है। वो एक भालू था, एक बेजुबान जंगली भालू। ट्रम्पकिन उन्हें कहता है कि असलन हाउ के डेरे पे मांस का मिलना नामुमकिन सा होता है और इस भालू को यहीं ऐसे ही छोड़ देना बहुत ही गलत बात होगी। इसलिए पीटर और एडमंड उस भालू को साफ करके उसका मांस पत्तियों में लपेट के चल देते हैं। तकरीबन डेढ़ घंटे चलने के बाद वो पांचों एक पहाड़ के छोर पर पहुंच जाते हैं और उन सब के चेहरे निराशा से भर जाते हैं क्योंकि वो लोग खो चुके थे। इसके बाद पीटर और ट्रम्पकिन में बहस होने लगती है क्योंकि पीटर के हिसाब से वो लोग सही रास्ते पर थे और वो जगह उसके लिए बिल्कुल नई थी। इस पर ट्रम्पकिन कहता है कि तुम लोग यहाँ सैकड़ों या शायद हजार साल पहले राज किया करते थे, उसके बाद यहाँ क्या हुआ, क्या बदला तुम्हें नहीं पता। हो सकता है कि ये सही रास्ता हो, पर पहाड़ के टूटने की वजह से अब ये जगह बिल्कुल अलग हो। वो सब इस बारे में बात कर ही रहे होते हैं कि तभी लूसी चिल्लाती है कि उसने असलन को देखा, एक पहाड़ी के ऊपर देखा, और वो चाहता है कि हम भी वहीं जाएं जहां पर वो है। इस पर पीटर पूछता है कि उसने असलन को कहाँ देखा और क्या उसे पूरा यकीन है, और ट्रम्पकिन कहता है कि यहाँ जंगली खूंखार शेर भी रहते हैं और जिस शेर को तुम लोग जानते होंगे वो तो अब तक बहुत बूढ़ा हो गया होगा या मर गया होगा, और अगर मरा नहीं भी होगा तो क्या भरोसा कि वो बाकी जानवरों की तरह जंगली ना हो गया हो। ये सब सुन के लूसी ट्रम्पकिन का मुंह तोड़ देना चाहती थी, पर पीटर ने उसे रोक लिया। इसके बाद पीटर ने सुझाव दिया कि उन सबको लड़ने की जगह इस बात पर अपना अपना मत देना चाहिए। ट्रम्पकिन और सुजन ने नीचे वाले रास्ते से जाने के पक्ष में मत दिया, जहां से उन्हें यकीन था कि उन्हें उनका रास्ता मिल ही जाएगा। एडमंड ने ऊपर जहां लूसी ने असलन को देखा उस रास्ते से जाने के पक्ष में मत दिया। उसका कहना यह था कि जब लूसी ने नार्निया को ढूंढा था तब भी हम में से किसी ने भी उसकी बात पर विश्वास नहीं किया था, पर इस बार मैं करूंगा। अब आखिरी मत था पीटर का, जिसने पहले तो मत देने से ही इनकार कर दिया, पर नीचे वाले रास्ते से जाने के पक्ष में आखिरकार अपना मत दे ही दिया और लूसी रोने लगी। Chapter 10, the return of the lion. अब चैप्टर 10 को हम देखेंगे अगले पार्ट में, यानी कि Prince Caspian पार्ट 4 में। ये था पार्ट 3 ऑफ prince Caspian. अगर अभी तक आपने नार्निया के पहले 3 बुक्स नहीं सुनी है तो चैनल पे अवेलेबल हैं शुद्ध हिंदी में, जाके उनको जरूर जरूर सुनिए और साथ ही में Prince Caspian के पहले 2 पार्ट भी देखिए ताकि ये वाली कहानी आपको ज़्यादा मजेदार तरीके से समझ आए। मुझे पता है कि ये कहानी खत्म हो गई है, इसके बाद ये वाली एडवाइस देना बिल्कुल ही सेंसलेस है, लेकिन फिर भी अगर आपने अभी तक पहली 3 किताबें नहीं देखी हैं तो उन्हें भी जरूर देखिए। और अब क्योंकि मैं बिल्कुल टाइम टू टाइम ये वीडियोस ला रहा हूँ तो मैं भी एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोग इन वीडियोस को देखें, पूरा देखें, लाइक करें, जरूर कमेंट करें, चाहे कमेंट करने का मूड ना हो फिर भी एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए कमेंट करें और यूट्यूब को बताएं कि आपको इन वीडियोस को देखने में मजा आ रहा है, ताकि यूट्यूब मुझे भी थोड़ा सा मजा दे और मुझे ये वीडियो बनाने में और ज्यादा मजा आए, ताकि आपको इन वीडियोस को देखने में और मजा आए, दोनों का फायदा। साथ ही में मैं अभी भी रेकमेंड करूंगा कि इन बुक्स को खुद पढ़ें, क्योंकि ये बुक्स बहुत ही सिंपल रीड हैं, बहुत आसानी से आप इन्हें पढ़ सकते हैं।
लेंथ में छोटी हैं और बहुत ही मज़ेदार और खूबसूरत तरीके से लिखी गई हैं। और अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे लिंक से इन किताबों को खरीद के पढ़ते हैं तो मुझे बहुत फ़ायदा होगा और मुझे थोड़ा सा मज़ा भी आ जाएगा। साथ में ज़रूर लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ज़रूर चेकआउट करें हमारा इंग्लिश चैनल जहाँ पे हम थोड़ी डीप चीज़ों के बारे में बात करते हैं, चीज़ों के बारे में थोड़ा डीपली वीडियो एसेज आपको मिलते हैं वहाँ पर, ज़रूर उसको चेकआउट करें। साथ में ज़रूर चेकआउट करें हमारी वेबसाइट को जहाँ पर आते रहते हैं रेगुलरली बढ़िया बढ़िया आर्टिकल्स जो कि हो सकता है आपको पढ़ने में बहुत मजा आए। तो बस that was the video, that was the Chronicles of Narnia book 4 the Prince Caspian by C S Lewis. और ज़रूर ज़रूर अपने आप ज़रूर पढ़ें इन किताबों को। Thank you for watching.